Hello and welcome back to the channel friends. आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे चैप्टर 26 Medial Semicircle. और ये चैप्टर हमारा बिल्कुल पिछले चैप्टर की तरह है, जो हमारा डायफोनिक वाला चैप्टर था, बिल्कुल उसी के जैसे रूल्स हैं इसमें। बिल्कुल सिंपल है, सिर्फ वॉवेल्स का खेल है, ठीक है। तो चलिए इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। और अगर पिछला चैप्टर नहीं देखा है तो ज़रूर देख लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। अब देखो Medial Semicircle होता क्या है। तो जैसे कि आपको मैंने पहले ही पढ़ाया था डब्ल्यू वाले चैप्टर में, जो कॉन्सोनेंट डब्ल्यू का चैप्टर था, कि इनिशियली हम लोग डब्ल्यू ऐसे लिखते हैं, ठीक है। ये डब्ल्यू है हमारा, ये डब्ल्यू का स्ट्रोक है हमारा। लेकिन हम लोग ने क्या सीखा था कि हम लोग डब्ल्यू ऐसे भी लिखते हैं, राइट सेमी सर्कल। लेकिन सिर्फ इनिशियली याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि किसी भी वर्ड के, कोई भी वर्ड अगर डब्ल्यू से स्टार्ट हो रहा है तो इनिशियली हम लोग डब्ल्यू ऐसे लिख देते हैं। जैसे ये डब्ल्यू आर के, ये हम लोग वर्क लिख लेते हैं, ये W A G N wagon लिख लेते हैं, ठीक है। तो ये डब्ल्यू हम लोग इनिशियली, इनिशियली इसको डब्ल्यू लिखते हैं, ठीक है। किसी भी सेंटेंस के, किसी वर्ड के स्टार्ट में अगर ये राइट सेमी सर्कल लिखते हैं तो ये डब्ल्यू है, ठीक है। लेकिन अगर यही डब्ल्यू वाला सेमी सर्कल कहीं बीच में आ जाए, किसी सेंटेंस के बीच में आ जाए, जैसे यहाँ बीच में आ जाए, जैसे यहाँ बीच में आ जाए, तो इसको हम लोग क्या पढ़ेंगे, कैसे लिखेंगे, वो इस चैप्टर में हम लोग जानेंगे। तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। तो पहले, सबसे पहले तो ये जान लो कि दो तरीके से सेमी सर्कल हम लोग लिखते हैं। पहला ये लेफ्ट वाला, ये वाला लेफ्ट, ये लेफ्ट सेमी सर्कल है और ये राइट सेमी सर्कल है। इस दो तरीके से हम लोग ये सेमी सर्कल लिखते हैं और दोनों डब्ल्यू को रिप्रेजेंट करता है। ये लेफ्ट सेमी सर्कल ये पहले डब्ल्यू को रिप्रेजेंट करता है, डब्ल्यू के बाद इसमें कुछ वॉवेल्स ऐड होते हैं। ये भी डब्ल्यू को रिप्रेजेंट करता है और इसके बाद भी कुछ वॉवेल्स ऐड होते हैं। तो कौन से वॉवेल ऐड होते हैं, जब अब आप याद करो पिछला चैप्टर डायफोन वाला, वहाँ पे भी जो हमारे डॉट वाले छः वॉवेल्स थे उनके लिए अलग साइन था, नीचे टिक था। और जो डार्क हमारे डैश वाले और लाइट डैश वाले, जो डैश वाले छः वॉवेल्स थे, इनके लिए अपर टिक था वहाँ पे डायफोन वाले चैप्टर में। इस चैप्टर में भी उसी तरीके से कुछ है। ये जो हमारे छः वॉवेल्स हैं, तीन डार्क वॉवेल, तीन लाइट वॉवेल डॉट वाले, ये छः डॉट वाले वॉवेल्स डब्ल्यू के बाद अगर आते हैं डब्ल्यू के बाद अगर ये वाले वॉवेल्स आते हैं, जैसे ये आह, ये वाला आह ए ई, आह ए ई, ए ई आई, ए ई आई, अगर ये छः वॉवेल्स डब्ल्यू के बाद आते हैं किसी भी वर्ड में तो हम लोग लेफ्ट सेमी सर्कल का यूज़ करते हैं। अगर आह और ए आया तो फर्स्ट प्लेस पे लगेगा ये सेमी सर्कल, अगर ए और ई आया तो सेकंड प्लेस पे लगेगा, और ई और आई आया तो थर्ड प्लेस पे लगेगा। यानी डब्ल्यू के बाद अगर आह और ए का साउंड आता है तो फर्स्ट प्लेस पे लगा देंगे सेमी सर्कल, डब्ल्यू के बाद ये दोनों साउंड आता है तो सेकंड प्लेस पे लगाएंगे semi circle left hand motion से, क्योंकि ये लेफ्ट वाला इन छः वॉवेल्स के साथ आता है। और ये राइट वाला सेमी सर्कल लगाएंगे जब ये छः वॉवेल्स आएंगे डब्ल्यू के बाद, यानी कि डब्ल्यू के बाद अगर ओ आ गया ये वाला, डब्ल्यू के बाद अगर ओ आ गया ये वाला, डब्ल्यू के बाद अगर ऊ आ गया ये वाला, या फिर ये तीनों आ गए डब्ल्यू के बाद, तो हम लोग राइट सेमी सर्कल से हम लोग वर्ड्स को बनाते हैं। अब एग्जाम्पल से समझ समझो तो अच्छे समझ में आ जाएगा। पहला एग्जाम्पल है एसवेज, पहला एग्जाम्पल है एसवेज। एसवेज के लिए हमने ए का वॉवेल लिया, ए एस एस हो गया। अब वेज लिखना है हमें, यानी वेज, एसु वेज। तो वेज के लिए क्या है हमारा, डब्ल्यू ए जी आ रहा है, ई भी लिख लो, वेज आ रहा है, एसुवेज। तो अब देखो डब्ल्यू के बाद क्या आ रहा है, हमें यही देखना है कि डब्ल्यू के बाद क्या आ रहा है। डब्ल्यू के बाद कौन सा वॉवेल है, डब्ल्यू के बाद ए का वॉवेल है एसुवेज में, डब्ल्यू के बाद ए का ये वाला वॉवेल है डब्ल्यू के बाद। तो डब्ल्यू के बाद ए वाला वॉवेल किसमें लगता है, ए वाला वॉवेल इसमें लगता है, लंबा है ना एसुवेज, लंबा वाला है, तो ये वाला वॉवेल लगेगा। ये कौन से प्लेस पे आता है, ए वाला वॉवेल। तो ए वाला वॉवेल देखो ये हमारा सेकेंड प्लेस पे आता है। तो हम लोग ये जो ए लगाएंगे एसुवेज के लिए लेफ्ट सेमी सर्कल लगाएंगे, कौन से प्लेस पे, तो सेकेंड प्लेस पे लगाएंगे, क्योंकि ये वाला वॉवेल जो है हमारा ए, ये सेकेंड प्लेस का वॉवेल है। तो डब्ल्यू के बाद ए आ रहा है तो सेकेंड प्लेस पे लेफ्ट सेमी सर्कल लगा देंगे, तो ये वे का साउंड दे देगा हमें, डब्ल्यू और ए वे का, एस वे और जे, तो ये एस वेज हो गया। ठीक है, एक और एग्जांपल देखो, सी वीड, तो एस थ्रू द लाइन है तो ये सी तो यहीं पे हो गया। अब क्या बचा, वीड। अब डब्ल्यू के बाद कौन सा वोवेल आया है, डब्ल्यू के बाद ई का वोवेल आया है, और ई कौन सा है, लंबा वाला। तो ई कहाँ पे है हमारे इसमें, ई देखो लंबा वाला ई यहाँ पे है, लंबा वाला ई का वोवेल ये है, तो ये कौन से प्लेस का वोवेल है, ये थर्ड प्लेस का वोवेल है, यानी डब्ल्यू के बाद थर्ड प्लेस का वोवेल है, तो ये लेफ्ट सेमी सर्कल कहाँ पे लगेगा, थर्ड प्लेस पे लगेगा। तो सी और वीड, यानी कि ये ये सेमी सर्कल क्या रिप्रेजेंट करेगा, ये डब्ल्यू और ई को रिप्रेजेंट करेगा, वी और फिर डी है तो ये वीड हो गया।
यानी कि जब ये छः वॉवेल्स फॉलो करेंगे डब्ल्यू को तो हम लोग क्या लगाएंगे, लेफ्ट सेमी सर्कल, ये वाला सेमी सर्कल लगाएंगे, ठीक है। जब डब्ल्यू के बाद ये छः वॉवेल्स आएंगे, ये छः वॉवेल्स आएंगे डॉट वाले, चाहे लाइट हो या डार्क हो, फर्क नहीं पड़ता। और अगर डब्ल्यू के बाद ये छः वॉवेल्स आएंगे डैश वाले, तो हम लोग राइट सेमी सर्कल लगाएंगे। यहाँ पे लगा रहे थे लेफ्ट वाला, यहाँ लगाएंगे राइट वाला। तो अब देखो इसके भी examples, C word, C word, तो थ्रू द लाइन एस हो गया सी। अब क्या है, डब्ल्यू, डब्ल्यू के बाद कौन सा वॉवेल है, ए का वॉवेल है। तो यहाँ पे देखो तो डब्ल्यू के बाद ए का वॉवेल है, लेकिन साउंड कौन सा आ रहा है, ओ का, सी वर्ड यानी ओ का साउंड है। तो ओ का साउंड किस में है, इस वाले में। ये कौन से प्लेस का वॉवेल है, फर्स्ट प्लेस का वॉवेल है। डब्ल्यू के बाद फर्स्ट प्लेस का वॉवेल है, तो राइट सेमी सर्कल कहाँ लगेगा, फर्स्ट प्लेस पे लगेगा। तो सी के बाद आर का फर्स्ट प्लेस कौन सा है, ये वाला, तो यहाँ पे लग गया डब्ल्यू का सेमी सर्कल। अगला एग्जाम्पल देखो, लैम्ब्स वूल, लैम्ब्स वूल, तो एल ए एम और एस, तो ये एम डार्क वाला है, ये डार्क वाला एम है, तो ये एल ए एम बी, ये एम बी हो गया और एस, ये तो लैम्ब्स हो गया। यहाँ तक में हमारा लैम्ब्स क्लियर हो गया, ठीक है, लैम्ब्स हो गया। अब लिखना है वुल, तो डब्ल्यू के बाद कौन सा वॉवेल है, ऊ का वॉवेल है। ऊ कौन सा है, डार्क वाला है, तो ये वाला वॉवेल है ऊ का, ठीक है, ये वाला डार्क वॉवेल है, डार्क डैश का थर्ड प्लेस वॉवेल है। तो थर्ड प्लेस पे क्या लगाएंगे हम लोग, सेमी सर्कल। तो ये देखो लैम्ब्स वूल, तो ये राइट सेमी सर्कल कौन सा साउंड दिया, ये वू का साउंड दिया, और फिर एल तो यहाँ पे है ही, तो ये हो गया वुल। तो ये एग्जाम्पल्स हैं। इस तरीके से और भी कुछ एग्जाम्पल्स हैं बुक्स में, बुक में और कुछ एग्जाम्पल्स हैं ऐसे, वो देख लेना आप, और एक्सरसाइजेज हैं इसके, वो कर लेना। और बस इतना सा ही था ये चैप्टर, इसके अलावा इसमें कुछ भी नहीं है जानने लायक। बस आपको हमेशा ये चीज़ याद रखनी है, लेफ्ट सेमी सर्कल डब्ल्यू के बाद इन छः वॉवेल्स का साउंड देता है, राइट सेमी सर्कल डब्ल्यू के बाद इन छः वॉवेल्स का साउंड देता है। और ये वॉवेल्स आपको याद रहने चाहिए किस तरीके से, आ ए ई ए ई आई, ओ ओ उ ओ यू उ। और ये उ जो है, यू जो है ना, ये यू, ये यू को हम लोग अगर साउंड देखें तो अ का साउंड आता है इसमें, ठीक है, इसमें लाइट डैश लगता है और ये अ का साउंड देता है, ठीक है, लेकिन लिखाता यू है, तो ध्यान देना इस पे, बहुत जगह लोग गलत कर देते हैं, ठीक है। तो ये आप बारह वॉवेल्स याद कर लो, आपको ना डायफोन में दिक्कत होगी और ना ही आपको इसमें मीडियल सेमी सर्कल्स में दिक्कत होगी, ठीक है। तो ये चैप्टर इतना ही था, और इसमें कोई डाउट हो तो पूछ लेना कमेंट्स में, और बाकी हम लोग अगला वीडियो लेके आएंगे अगली चैप्टर का, चैप्टर 27 जो भी है, ठीक है। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना।